हम लोग जो यहाँ गौशाला में, कामधेनु गौशाला में जो Phenyl फ्लोर क्लीनर, Phenyl हम नहीं कहेंगे इसको, ये फ्लोर क्लीनर है और इसमें जो चीज़ें डलती है वो है कपूर, नीम का तेल, पाइन का तेल और सॉफ्ट सॉफ्ट सुलेशन, ताकि उससे सफाई हो। और मेन चीज़ है जो है गौमूत्र अर्क। इससे हमें तीन तरह के फ़ायदे होते हैं। जो पुरातन ज़माने में लोग घरों में गौमूत्र और गोबर से लिपाई करते थे, जिससे हमारी घरों में वास्तुशास्त्र दूर होता था, लोग निरोग होते थे। आज के डेट में वो लोग भूल गए हैं। तो हमारा जो मोटो है इस फ्लोर क्लीनर में गौमूत्र मिला करके सबके घरों में जाए ताकि वास्तु दोष दूर हो। दूसरा फ़ायदा ये है कि इसमें पेस्टिसाइड किसी तरह का नहीं है, बिल्कुल जहरीला नहीं है, जहर मुक्त है। इससे बच्चों को कोई हानि नहीं होगी, बूढ़े को कोई हानि नहीं होगी, सांस में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, जो अदर्स में होते हैं जिसमें पेस्टिसाइड होती है। तीसरा फ़ायदा ये है कि हम बिना कोई लॉस और प्रॉफिट के जो है काम कर रहे हैं, ताकि गौ माता की तरफ से सबके घर में जो है इनका आशीर्वाद जाए और इनके घर के कष्ट जो है दूर हों।
ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੋਨੂ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਾਮਧੇਨੂ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਸਵੇਰੇ ਤੜਕੇ ਜਦੋਂ ਗਾਵਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗਾਵਾਂ ਉਠਾਉਂਦਾ, ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਾਲਟੀ 'ਚ ਡਾਇਰੈਕਟ ਗਊ ਮੂਤਰ ਆਪਾਂ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਫਰਨੈਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਪਿਓਰ ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਗਊ ਮੂਤਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਲੋਕੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਵਾਈ ਖਾਣੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ। ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਆਪਾਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਪਹਿਲ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰੀਏ। ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਹੀ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਫਰਨੈਲ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
हम लोग जो यहाँ गौशाला में, कामधेनु गौशाला में जो Phenyl फ्लोर क्लीनर, Phenyl हम नहीं कहेंगे इसको, ये फ्लोर क्लीनर है और इसमें जो चीज़ें डलती है वो है कपूर, नीम का तेल, पाइन का तेल और सॉफ्ट सॉफ्ट सुलेशन, ताकि उससे सफाई हो। और मेन चीज़ है जो है गौमूत्र अर्क। इससे हमें तीन तरह के फ़ायदे होते हैं। जो पुरातन ज़माने में लोग घरों में गौमूत्र और गोबर से लिपाई करते थे, जिससे हमारी घरों में वास्तुशास्त्र दूर होता था, लोग निरोग होते थे। आज के डेट में वो लोग भूल गए हैं। तो हमारा जो मोटो है इस फ्लोर क्लीनर में गौमूत्र मिला करके सबके घरों में जाए ताकि वास्तु दोष दूर हो। दूसरा फ़ायदा ये है कि इसमें पेस्टिसाइड किसी तरह का नहीं है, बिल्कुल जहरीला नहीं है, जहर मुक्त है। इससे बच्चों को कोई हानि नहीं होगी, बूढ़े को कोई हानि नहीं होगी, सांस में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, जो अदर्स में होते हैं जिसमें पेस्टिसाइड होती है। तीसरा फ़ायदा ये है कि हम बिना कोई लॉस और प्रॉफिट के जो है काम कर रहे हैं, ताकि गौ माता की तरफ से सबके घर में जो है इनका आशीर्वाद जाए और इनके घर के कष्ट जो है दूर हों।
ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੋਨੂ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਾਮਧੇਨੂ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹਾਂ।
ਆਪਾਂ ਸਵੇਰੇ ਤੜਕੇ ਜਦੋਂ ਗਾਵਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗਾਵਾਂ ਉਠਾਉਂਦਾ, ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਾਲਟੀ 'ਚ ਡਾਇਰੈਕਟ ਗਊ ਮੂਤਰ ਆਪਾਂ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਫਰਨੈਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਪਿਓਰ ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਗਊ ਮੂਤਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਲੋਕੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਵਾਈ ਖਾਣੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ। ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਆਪਾਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਪਹਿਲ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰੀਏ। ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਹੀ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਫਰਨੈਲ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
हम लोग जो यहाँ गौशाला में, कामधेनु गौशाला में जो Phenyl फ्लोर क्लीनर, Phenyl हम नहीं कहेंगे इसको, ये फ्लोर क्लीनर है और इसमें जो चीज़ें डलती है वो है कपूर, नीम का तेल, पाइन का तेल और सॉफ्ट सॉफ्ट सुलेशन, ताकि उससे सफाई हो। और मेन चीज़ है जो है गोमूत्र अर्क। इससे हमें तीन तरह के फ़ायदे होते हैं। जो पुरातन ज़माने में लोग घरों में गोमूत्र और गोबर से लिपाई करते थे, जिससे हमारी घरों में वास्तुशास्त्र दूर होता था, लोग निरोग होते थे। आज के डेट में वो लोग भूल गए हैं। तो हमारा जो मोटो है इस फ्लोर क्लीनर में गोमूत्र मिला करके सबके घरों में जाए ताकि वास्तु दोष दूर हो। दूसरा फ़ायदा ये है कि इसमें पेस्टिसाइड किसी तरह का नहीं है, बिल्कुल जहरीला नहीं है, जहर मुक्त है। इससे बच्चों को कोई हानि नहीं होगी, बूढ़े को कोई हानि नहीं होगी, सांस में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, जो अदर्स में होते हैं जिसमें पेस्टिसाइड होती है। तीसरा फ़ायदा ये है कि हम बिना कोई लॉस और प्रॉफिट के जो है काम कर रहे हैं, ताकि गौ माता की तरफ से सबके घर में जो है इनका आशीर्वाद जाए और इनके घर के कष्ट जो है दूर हों।
ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੋਨੂ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਾਮਧੇਨੂ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਸਵੇਰੇ ਤੜਕੇ ਜਦੋਂ ਗਾਵਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗਾਵਾਂ ਉਠਾਉਂਦਾ, ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਾਲਟੀ 'ਚ ਡਾਇਰੈਕਟ ਗਊ ਮੂਤਰ ਆਪਾਂ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਫਰਨੈਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਪਿਓਰ ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਗਊ ਮੂਤਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਲੋਕੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਵਾਈ ਖਾਣੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ। ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਆਪਾਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਪਹਿਲ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰੀਏ। ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਹੀ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਫਰਨੈਲ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
हम लोग जो यहाँ गौशाला में, कामधेनु गौशाला में जो Phenyl फ्लोर क्लीनर, Phenyl हम नहीं कहेंगे इसको, ये फ्लोर क्लीनर है और इसमें जो चीज़ें डलती है वो है कपूर, नीम का तेल, पाइन का तेल और सॉफ्ट सॉफ्ट सुलेशन, ताकि उससे सफाई हो। और मेन चीज़ है जो है गोमूत्र अर्क। इससे हमें तीन तरह के फ़ायदे होते हैं। जो पुरातन ज़माने में लोग घरों में गोमूत्र और गोबर से लिपाई करते थे, जिससे हमारी घरों में वास्तुशास्त्र दूर होता था, लोग निरोग होते थे। आज के डेट में वो लोग भूल गए हैं। तो हमारा जो मोटो है इस फ्लोर क्लीनर में गोमूत्र मिला करके सबके घरों में जाए ताकि वास्तु दोष दूर हो।
दूसरा फ़ायदा ये है कि इसमें पेस्टिसाइड किसी तरह का नहीं है, बिल्कुल जहरीला नहीं है, जहर मुक्त है। इससे बच्चों को कोई हानि नहीं होगी, बूढ़े को कोई हानि नहीं होगी, सांस में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी जो अदर्स में होते हैं जिसमें पेस्टिसाइड होती है। तीसरा फ़ायदा ये है कि हम बिना कोई लॉस और प्रॉफिट के जो है काम कर रहे हैं, ताकि गौ माता की तरफ से सबके घर में जो है इनका आशीर्वाद जाए और इनके घर के कष्ट जो है दूर हों।
ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸੋਨੂ ਜੀ, ਮੈਂ ਕਾਮਧੇਨੂ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਸਵੇਰੇ ਤੜਕੇ ਜਦੋਂ ਗਾਵਾਂ ਨੂੰ ਉਠਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਗਾਵਾਂ ਉਠਾਉਂਦਾ, ਦੂਸਰਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਾਲਟੀ 'ਚ ਡਾਇਰੈਕਟ ਗਊ ਮੂਤਰ ਆਪਾਂ ਕਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਆਪਾਂ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਫਰਨੈਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਪਿਓਰ ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਗਊ ਮੂਤਰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਲੋਕੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਵਾਈ ਖਾਣੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਲੈ ਜਾਂਦਾ। ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਆਪਾਂ ਗਊ ਮੂਤਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਪਹਿਲ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰੀਏ। ਦੇਸੀ ਗਾਵਾਂ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਹੀ ਸਾਡੇ ਫਰਨੈਲ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।